असलाम अलेकुम फिवर्स आग मैं आपको एक कॉटन फाब्रिक से फ्लोरल प्रिंट से एक टॉप बना कर दिखा रहे हूं पांच ते छह साल की बच्ची का यह टॉप है और कॉटन से बनाया है इसमें शॉर्ट योग है और हल्का सा कर्व के साथ यह राउंड योग है किसी कटिंग और स्टिचिंग मैं भी आपको दिखाने वाली हूं इस तरह की अगर हमें टॉप बनाने हूं तकरिबन हमें डेल मीटर कपा चाहिए होगा इसके लिए और इसकी लंज जो है वो पच्छीस इंचे टोटल इसके यह एक पीस मैंने अलग किया हुआ है इसमें से मैं आपको दो पीस हैं यह मेरे पास इसी तरह के इसमें से मैं आपको लंज और इसकी चोड़ाई दिखा रही हूं पच्छीस इंच मैंने इसकी लंज रखनी है और पंद्रा इंच मैंने इसका बास ताइद रखना है 16 इंच पर कटिंग करनी है और इसकी चोड़ाई जो है मैं 24 इंच पर लूँगी ये चुड़ाई मैंने अलग कर लिए चुड़ाई जाद है क्योंकि ये लाइन कटिंग करनी है मैंने बैक साइड मैंने लिए बैक साइड की मैंने ये लाइन कटिंग करनी है ये 25 इंचिस की लबाई लिए मैंने और 24 इंच चुड़ाई ये बैक साइड है तो इसटो डबल फूर्ट करने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे शिल्डर मैंने इसका 12 इस प्रेज्ट पर मैंने इसका शुल्डर का निशान लगा रही हूं और शेज्ट पर ही आर्म होल सुट्वे होता है तो इसका पंदरा रखना है तो सोला पे कटिंग करने के लिए आठी इंच लिया मैंने 8 इंच पर निशान लगाया है और यहां से मैंने इसकी A-Line कटिंग करनी है थोड़ा से मैंने उपर 1.5 इंच मैंने उपर करके रखा है क्योंकि नीचे से भी थोड़ी सी ये कर्व में ये कटिंग होती है ये पहले मैं तकरिबन इसनी जादा है इसकी ताकि मेरा फ्रेंट का हिस्ता जो है वो नीचे की पीछे की साइट पर ना जाए A-Line कटिंग हम इसलिए करते है ये बैक साइट इसकी तयार हो गई है अब फ्रेंट के लिए मैं जोई योग तयार करनी है सबसे पहले योग के लिए मैं इसकी चौड़ाई बिसको शोल्डर के साइज की लूँगी जितना ये मेरा शोल्डर का साइज है इसको मैंने डबल किये यानि पूरा जो शोल्डर का साइज होता है अब ही देखे मैंने इसके ओपर रखा है बैक साइट की शोल्डर वाली जगा पर डबल करके इसको शोल्डर का साइज है जहां पर इसका ये गुलाई शुरू हो रही है वहीं से मैंने इसको निशान लगाना है एक पाउं की सिलाई का मैंने और निशान नीचे की तरफ करके लिया है अब मैं इसकी लंड देखते हूँ ये है तक्रिम पाँच इंच है इसकी लंड तो मैं इसको शड़्ए 6 इंच लेरी हूं यानि 1.5 इंच मैं इसको फालतू लूंगी 1.5 से 2 इंच हम जितना गहराई रखना चाहें तो नहां हम फालतू ले सकते हैं सरद 6 इंच है दर्मियान से और साइड से 5 इंच यह लिजए यह मेरी योग भी तयार होगी बिल्कुल इसी साइज की आप यह देख सकती है अब नीचे का जो इसका घेर होगा वो चुर्ण वाला हो गया इसलिए उसकी चुड़ाई हमें जादा रखनी होगी अब नीचे से आप यह देखी जितनी इसकी लैंच है से एक इंच में फालतू लूँगी नीचे से भी थोड़ा सा बढ़ा के लिए क्योंकि इसमें ने कर्व कटिंग किये और चुड़ाई आप यह देखें मैं नीचे घेर से लूँगी इसकी तकरिबन पांच इंच मैंने इसकी चुड़ाई जादा लिए यानि के पूरी टोटल दस इंच इसकी चुड़ाई जादा होगी पूरे घेर की अगर यह 24 इंच है नीचे से राउन बटम तो यह 24 इंच का नीचे का हिस्ता रहेगा अब आप यह देखें नीचे से भी थोड़ा सा बढ़ावाई इसलिए क्योंकि इसकी भी कर्व कटिंग होगी अब इसी के उपर रखकर मैंने इसकी साइड की A-Line कटिंग और जो साइड की कटिंग होगी वो होगी जबकि आपके सेंटर का हिस्ता आप देख रहे हैं सेंटर से यह 5-5 इंच जादा है यानि के टोटल 10 इंच जादा है पूरे का हिसाब लगाएं तो हम अब इसी के ओपर मैंने आप यह देखें आरम होल की इस तरह से कटिंग की है यह देखें तलाई का हिसाब हमें छोड़ना होता है अब आप ये देखिए जितना ये नीचे का हिस्सा है इससे एक इंच उपर निशान लगाकर एक इंच से कम देखें निशान असल ये है तो हम इसको इसी तरह से इसकी कर्व शेप में कटिंग करेंगे अब आप ये देख सकते हैं योक वाला जो कर्व है वो बाहर की साइड है जबके नीचे का घेर का कर्व जो है वो अंदर की साइड है बस हमें इसी बात का ख्यार लखना होता है इसको बैलन्स रखने के लिए ये देखे ये इसकी कटिंग हो गई है अगर हमें कहीं से थोड़ा सा कमी बेशी मेहस्थ होती है तो हमें इस तरहां दुबारा ठीक भी कर सकते है इसमें इस तरहां से चुने डलेंगी चुने डलने के बाद ये इसके बराबर हो जाएगा इसके बराबर करना है आप यह देखें पूरा यह आर्म होल का साइज है सिलाई होने के बाद यह आर्म होल मज़ीद छोटा हो जाएगा अब नेक की कटिंग में आपको करके दिखाती हूँ सिंपल राउंड जो के राउंड नेक है इसकी कटिंग में तीन इंच गहराई की और धाई इंच ओड़ाई की यानि टोटल यह पांच इंच ओड़ाई की नेक होगी बहुत सिंपल सा असान सा डिजाइन है जरा सी देर में सिलने वाला डिजाइन है यहां तक कट लगा रही हूँ पूरे में यह पटी लगाउंगी मैं इसी साइज की हमें पटी कटिंग करनी है यह कुछ इस दरह से है अब इसलीवड के लिए मैंने कपडा ले लिया है 17 इंच का है स्लीवड ल dif लिया है 15 इंच का तैयार होगा 75 इंच इसकी चुड़ाई है च्प में इसको चार इंच पड़िंग कर्या हैं इतने बच्चे के लिए आंतर पे हम ठाइच पर कटिंग करते हैं यह लेकि are चार इंच पर कर रहे हूं घहरा आम होल है अगर हमें पट बनाना हो तो हमstraint की कुझा है और यह तरह तो दिखाती हूं अब आपको मैं इसकी इसकी आर्म होल की कटिंग रही एक प्रेंट के जब हम फुरेंट का आर्म होल जब हम योक लगा लेते हैं आम तर पर उसर चाट एक पहले से करके घराahu हूं अगर तो कपड़ा पहनने में भी खूब सूरत लगता है अब आप यह देखिए इस तरह से इसकी शेप हो गई है जब हम से लाई करेंगे तो यह हमारा जो है आर्म होल यह तरह से नदर आएगा अब सबसे पहले पटी लगा लेती हैं मैंने इसी शेप की जिस तरह की राउंड नेक की पटी थी उसी शेप पर मैंने पटी कटिंग की है और बहुत ही सिंपल अंदाज में इसको लगा रही हूं इस तरह के यह डिजाइनिंग हल्गी फुलकी डिजाइनिंग है लेकिन कटिंग करें और जब वो ने महसूस हो कि भी उनने कटिंग जो है पर्फेक्ट कर लिए फिर अपने नए कपड़ों पर कटिंग करें ताकि उनके कपड़े किसी वज़ा से खराब नहूं यहलके हलके से गुलाई वाली जगहों पर कट लगाएं मैंने ताकि इसको पलटने में आसानी रहे यह देखे इस तरह से इसके कॉर्नर्स निकाल लेते हैं उपर से अंदर से तरपाई करें या सिलाई करें या हमारी मर्दी होती है एक छोटा सा पीस लिया है या अंदर बटन पट्टी के नीचे की साइट पर लगाने के लिए पहले आरिंड करना है हमें नैक को और उसके ब रखकर नीचे की साइट पर पट्टी को यह लिजए एक साइट की पट्टी तो यह इसके साथ फिट हो गई है और दूसरी साइट की क्योंकि इसमें बैक साइट पर मैं बटन पट्टी नहीं बना रही हूं यही बटन पट्टी है प्रेंट साइट की जो काम आएगी पहनने और उतारने में, अब यहां से भी मैंने इसको फिस्ट कर दिये, अब इसमें मैं आपको चुने दे के दिखा रही हूँ, कि चुनो का इस तरह से सेंटर से चुने स्टार्ट कर रही हूँ, मैं साइड की छोड़ दिये मैंने, ताकि जितनी मेरे योग का साइज है, मुझे उतन दूंगी में यह देखिए यह इसके बराबर आगी है अब आधी चुनो का रुख दाएं तरफ है तो आधी का बाएं तरफ रहेगा यानि दूसरी साइड जो है वो अपॉजिट होगी अब देखिए जिदर जो साइड दूसरी साइड का जो रुख है उससे बिल्कुल अपॉजिट लिया है मैंने चुनो का रुख इसको भी मैंने सेंटर से शुरू किया है ताकि बिल्कुल एक ही शेप की चुने तयार हो योग के साथ हमें इसका साइड भी लेना है साथ के साथ अब यो तमाम जो नीचे की चुने हैं वो योग के बराबर आ गई है तो देखें आदी जो दाएं तरफ जा रही है आदी बाएं तरफ अब योग के साथ इसको हम नीचे के खेर को फिट करेंगे चाहें तो हम साधी चुने भी डाल सकते हैं ये हमारी अपनी मर्दी है चाहें तो हम इसमें बॉक प्लेट डाल सकते हैं इस पर योग वाली साइट पर पाइपिन लगा सकते हैं या लेस लगाना चाहें तो लेस भी लगा सकते हैं फ्रिल लगा सकते हैं यह हमारी अपनी मर्जी होती है इसमें हम थोड़ी बहुत अपनी मर्जी से डिजाइनिंग में चेंजिंग जितनी चाहे कर सकते हैं अब एक सलाई मैं उपर की साइड से लूँगी ताकि बिल्कुर सल और इसदेंट से यह व करो सम्पल है अब इसका बाद़ कर लेते हैं जाएब कि इस शेप हैं यह को जोन से न्दा शाए है यह एफ कि नाजरा रही है यह पाइप pseudone 9 इन्च लाइक की परटी लिये और इसमें ये चुने दी जा रही है और चुने देने के बाद और इस तरह से हम देखेंगे जितनी हमारी चुने जितनी हमारी पट्टी की लंबाई है उतनी हम गहरी चुने डालेंगे अब ये चुने मेरी हलकी डली हैं तो हम लगाते हैं वक पटी भी में भी ये इस तरह की चुने गहरी कर सकते हैं पाइपिन की पटी मैंने लगा लिए अब पाइपिन भी मैं आपको बना कर दिखाते हूं इसमें बस थोड़ी सी प्रैक्टिक की जरूरत होती है पाइपिन लगाने कोई मुश्किल नहीं होती यह देखें इसको इस तरह से नीचे की साइड पर पलट दिया है और जो हम पलटते हैं तो इस बात का हम खाफ खया लगते हैं कि पलटते हमारी कमारी जो यह नीचे का हिस्था यह सिलाइ से बाहर की तरफ जाना चाहिए क्थ आप्यों पोर्ण आखी वरना एगा से तो यह सिलाई से निकल सकती है पाइपिन मैं आपको दिखाते हूं देखें नीचे से मैंने बाहर की तरफ निकाल के लगाई है तो यह देहें कितने नीट आई है यह पाइपिन बैक साइड से भी अब जो क्यूंकि मैंने यह आर्म होल गहरा कटिंग किया था तो मैं उपर की साइड पर चूने दूंगी और चूने दे पहले हम इसके शूल्डर त्यार कर लेंगे सी कर बैक साइड के अभी मैंने की कटिंग नहीं की हूँ मैं बाद में करती हूं अक्सर अब इस कपड़े को इस तरह ते डबल करके जितनी हमारी नेक है पहले से कटिंग करने का एक थोड़ा सा नफसान यह होते हैं बाद दफ़ा हमारे शूल्डर चोटे बड़े हो जाते हैं तो बाद में कटिंग करने का हमें बस यही एक फायदा होता है अब मैं स्लीफ को आर्म होल के साथ जोड़ लेती हूं जैसे कि आपने देखा है मैंने फ्रेंट साइड पे गहरी कटिंग की थी ना सिर्फ यह गहरी कटिंग हम आर्म होल की कुर्टी के आर्म होल की करते हैं बादू वाली जे कपर जबकि हम इसके बादू की भी करते हैं मैं बादू को लगाते वक्त ही या तो कटिंग करते हूं या फिर इसको लगाने में ही चोड़ी सिलाई ले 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 लेते हैं तो इससे यह होता है कि बाद दफ़ा हमें दाएं बाएं की लगाने में हम बूल हो जाती है तो कभी कभी ऐसे होता है कि हमारा बादू दाएं का बा करीबं 6-7 साल की बच्ची का ये साइज है 25 इंचिस की लेंद है 15 इंचिस का बस साइज है अब आप ये देख सकते हैं ये तैयार हो गई है इसको मैंने आयरन कर लिया आयरन होने के बाद इसकी में कितनी फिनिशिंग आ गई है खुबसूरत ये टॉप तैयार हो गई है बहु कर दिया है मैंने तकरिमें 12 इंच का चाहें तो हम 2 इंच का भी दे सकते हैं 3 इंच का भी दे सकते हैं ये अब हमारी अपनी मरती होती है उमीद है आपको डिजाइन पसंद आएगा